अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूँगी कि सब खैरियत से होंगे। सो यहाँ पे सिस्टर की eidi आई थी, तो ईद उल फितर की जो eidi होती है तो सिस्टर की पहली eidi है, तो मैंने कहा आप लोगों से भी शेयर करूँ। तो यहाँ पे ओपन कर रही हैं, उन्होंने गिफ्ट टाइप पैक करके ना भेजा था क्योंकि वो गांव से हैं, तो थोड़ा इस तरह से। सो हमने गिफ्ट जो है ओपन करना स्टार्ट कर दिए हैं और यहाँ पे सिस्टर ही खुद ही खोल रही हैं। यहाँ पे उन्होंने शूज़ भेजे हैं जो कि बहुत ही अच्छे लग रहे थे ब्लैक कलर में, और सिस्टर को बिल्कुल अच्छे से फिट भी आए और बहुत प्यारे लग रहे थे सिस्टर के पाँव में पहने हुए। यहाँ देखेंगे, ये देखें, यहाँ पे कह रही थी नहीं बाद में पहनेंगे, शर्मा रही थी, तो मैंने कहा नहीं अभी अभी पहने ताकि हम भी देख लें कैसे लग रहे हैं। तो माशाल्लाह उनका कलर जो है वो काफ़ी फेयर है, तो उनको बहुत ही सूट किए और बहुत अच्छे लग रहे थे उनके पाँव में। ये देखें, और साइज़ भी उन्होंने बहुत अंदाज़न I think लिया, लेकिन साइज़ फिर भी माशाल्लाह बहुत पूरा आया। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है उनके पाँव में जूता। तो माशाल्लाह अल्लाह ताला बस उनके नसीब अच्छे करें और उन्हें आगे वाली लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ दें। बस अब आप लोग भी दुआ कीजिएगा। सो अब हम दूसरा जो है वो खोलने जा रहे हैं, इसमें क्या है। पैकिंग जो है वो उन्होंने बहुत अच्छे से की हुई थी, यानी कि दूर से आना था तो इसलिए काफ़ी अच्छे से पैकिंग की हुई थी। खोलना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल हो रहा था, तो फिर भी हमने कैंची वगैरह ये वो सीज़र वगैरह के साथ जो है वो अच्छे से हमने खोला। उसके बाद ये देखें बॉक्स पे भी उन्होंने इतनी ज़्यादा टेप्स लगवाई हुई थी कि बहुत ही ज़्यादा हमें खोलने में मुश्किल आ रही थी। फिर हमने सीज़र ली और सीज़र के साथ जो है ना वो कट करके फिर निकाले। तो यहाँ पे काट रहे हैं, किसी से ओपन नहीं हुआ। फिर मैंने कहा लाइन मुझे दे, मैं सीज़र से जो है वो खोल लेती हूँ। तो फिर मैंने यहाँ से सीज़र के साथ ना वो कट लगाए और इस तरह से फिर मैंने कहा अपने हाथ बचाएँ सब। तो ये देखें ये चीज़ें थी उनकी, इसमें इसकी जो है शैम्पूज़ और क्रीम्स, सोप्स और इस तरह चूड़ियाँ वगैरह, वो सारी चीज़ें उन्होंने पैक करवाई हुई थी। उसके बाद जी ये सारी चीज़ें हैं, या चूड़ियाँ हैं या पफ्स रखे हुए हैं, उनका परफ्यूम था और बाकी सारी ये चीज़ें, नेल पेंट, और ये देखें मैं सामने रख रही हूँ। और दूसरी साइड पे जो है वो मामी उनके सूट ओपन कर रही थी, तो वो वहाँ पे उनके जो हैं ड्रेसेस जो हैं वो ओपन कर रही थी। तो दो ड्रेसेस आए थे, थोड़ी सी eidi आई थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है बस वो अच्छे लोग हैं, तो मामा वगैरह ने उनका रिश्ता कर दिया। सो लॉन का जो ड्रेस था ब्लैक में वो तो मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, और ये ब्लू भी काफ़ी अच्छा है क्योंकि आजकल ट्रेंड में है मिरर वर्क, तो उन्होंने उस हिसाब से लिया। लेकिन ज़्यादातर मुझे लॉन का जो है ना ड्रेस वो बहुत अच्छा लगा। उसके बाद जी स्वीट्स की बारी आती है, मिठाई। तो मिठाई जो है वो बहुत ही अमेजिंग थी माशाल्लाह, बहुत ही मतलब जायके में बहुत अच्छी थी। ये गांव की मिठाई है तो I think वहाँ की खालिस मिठाई है ये क्या है, लेकिन बहुत मज़े की थी। उसके बाद जी नेक्स्ट डे सब हमारे घर में, हमारे घर पे आए, तो हम रात को टाइम पास नहीं हो रहा था तो लूडो वगैरह खेली हमने सब कज़न्स ने, बहुत मज़ा आया, सब खेल रहे थे। और हम तब भी लूडो खेलते हैं जब कोई गैदरिंग वगैरह हो, जब कज़न्स वगैरह आएँ, अदरवाइज़ तो इतना मतलब मज़ा ही नहीं आता, तो इसलिए हम खेलते ही नहीं हैं। सो यहाँ पे मेरी बारी, मैं अपनी सारी गोट जो है वो लेके बैठी हुई थी, एक भी मेरी गोट ओपन ही नहीं हुई। तो ये देखें <laughs> ये सारा बुर्ज खलीफा जो है वो मैंने लेके बैठी हुई थी।
सो नेक्स्ट डे जो है हमारे घर iftar party थी, सबको बुलाया हुआ था, तो आप ही को भी बुला लिया ताकि वो थोड़ी हेल्प करवा सकें। तो यहाँ पे मामा सारा सौदा जो सामान जो है वो ले आई हैं, सारी चीज़ों का जो जो बनाना है वो सब आ चुका है। यहाँ सब्जियाँ हैं, मतलब बाकी जितनी भी खीरे टमाटर ये वो, और ये जो है अंडे वगैरह लाई हैं जो सैंडविच में डलने हैं, ये चना चाट के लिए चने आ गए हैं, बाकी सारी चीज़ें आ चुकी हैं। यहाँ पे भाभी जो है वो काटना स्टार्ट कर दिया है, प्याज काट रही हैं, आप ही जो है वो अपना सामान बना रही हैं चना चाट के लिए। और यहाँ पे मैंने जो है स्पैगटी उसे उबालना रख दिया है और उसी के साथ मैंने अंडे और बाकी आलू जो है वो उबालने रख दिए। यहाँ पे स्पैगटी जो है वो तकरीबन निकल गई है, तो मैं इसे निकाल लूँगी। यहाँ पे मिर्चें जो हैं पेरी बाइट्स के लिए वो रेडी किए जा रही हैं, उन्हें अभी पहले खाली करेंगे, उनके बीज निकाल देंगे, जैसा कि बाकी सब बनाते हैं वैसे ही सिंपल सी रेसिपी है। और यहाँ पे जो है मैकरोनी पास्ता वो भी मैंने उबाल लिया, अंडे भी उबाल के छील लिए हैं सैंडविच के लिए। और यहाँ मिर्चें जो है वो धो के खुश्क करके वो भी रख ली हैं। सो आप ही यहाँ पे बिरयानी का मसाला बना रही हैं जो कि इफ्तारी के बाद ही पकाई जाएगी। और यहाँ पे मैंने सैंडविचेस का जो है वो मिक्सर वगैरह सब रेडी कर लिया है।
और
ये रेसिपी मैंने मरियम परवेज़ के चैनल पे देखी थी तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, ज़्यादातर मैं उन्हें ही फॉलो करती हूँ। और ये बाकी सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा खलारा पड़ा हुआ है, बाकी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सब अपना अपना काम कर रहे हैं। फ्रूट्स भी आ गए हैं, अभी इन्हें भी कटिंग करना है, तो आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें कर रहे हैं क्योंकि अभी थोड़ा टाइम है। तो यहाँ सैंडविच जो है मैंने बना लिए हैं। अब मैं इन्हें गीले कपड़े में, जो गीला कपड़ा करके ना बिल्कुल अच्छे से निचोड़ के उसमें रख के फ्रिज में रख के आऊँगी ताकि वो ठंडे हो जाएँ थोड़े, तो मज़े के लगेंगे। तो ये सैंडविच हमारे बन गए हैं। यहाँ पे मैं इसे कपड़े में रखती हूँ और then फिर इसे रख के आऊँगी। इस तरह करने से आपके सैंडविच जो है वो नरम स्मूथ से हो जाते हैं, अदरवाइज़ आपके सैंडविच ना बहुत अकड़े अकड़े से फील होते हैं। सो अब बारी आती है मिर्चों की। मिर्चों को हमने धो धो लिया है और यहाँ पे इसका मसाला तैयार कर रही हूँ। तो और यहाँ पे जो है पकौड़ों का मसाला भी रेडी हो चुका है। जब भी मिर्चें तलूँगी उसके साथ ही उसके बाद जो है पकौड़े तलूँगी। यहाँ पे चना चाट भी जो है वो रेडी हो चुकी है और ये देखिए इतना प्यारा लुक आ रहा है माशाल्लाह से। और यहाँ पे जो बिरयानी का मसाला है वो भी रेडी हो चुका है। सो अब हम चिकन के लिए, पेरी बाइट्स के लिए चिकन रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे टिक्का मसाला डाला है। इसी के साथ हम इसमें नमक ऐड करेंगे जितना आपको चाहिए, जितना आप जायका पसंद करते हैं। और then इसमें हम जो है वो हाफ स्पून या जितना भी आप जायका पसंद करते हैं काली मिर्चों का वो भी ऐड कर देंगे।
और यहाँ मिर्चें जो है वो फिल कर ली हैं। अब हम इन्हें तलना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने कोटिंग भी कर दी है कुछ की और कुछ की अभी करेंगे साथ साथ। और यहाँ पे जो मिर्चें वो फ्राई होने लग गई हैं, तो आपने इसे अच्छे से फ्राई करना है। यहाँ पे आप ही जो है वो इसे हिला रही हैं। सो आपने इन्हें जो है मीडियम फ्लेम पे पकाना है। इसे जो है अगर आप तेज़ पे बनाएंगे तो इसका जो जितनी भी कोटिंग है वो उतर जाएगी। सो मैंने यहाँ पे जो है फ़र्स्ट वाली सारी निकाल ली हैं। अब बाकी जो है वो साथ साथ मैं बनाऊँगी। और अब हमने पास्ता के लिए जो है वो चीज़ें रेडी करना स्टार्ट कर दी हैं। प्याज मैंने फ्राई करना स्टार्ट कर दी हैं। जैसे ही प्याज थोड़े से लाइट ब्राउन होने स्टार्ट होंगे हम इसमें चिकन डाल देंगे और उसे अच्छे से फ्राई करेंगे। जब चिकन जो है काफ़ी अच्छे से मतलब उसका कलर जो है चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे फ्राई करने के बाद आप बाकी मसाला जात जो भी डालते हैं वो सारे आप ऐड करेंगे और देन उन्हें अच्छे से भून कर उसमें सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे। और सब्ज़ियों को अगर आप ज़्यादा गला कर खाना चाहते हैं तो ज़्यादा गलाने के लिए पानी डाल दें थोड़ा सा, अदरवाइज़ ऐसे भी। तो यहाँ पे जो है पास्ता वो भी रेडी हो चुका है। अब हम इसे डिश आउट भी करेंगे और देन फिर आपसे शेयर करूँगी। और यहाँ पे जो दही भल्ले हैं वो भी बन चुके हैं। माशाल्लाह इतने प्यारे लग रहे थे, इनका लुक इतना अच्छा है और बहुत ही टेस्टी भी बने थे। तो अब हम जल्दी से जो है पकौड़े फ्राई करते हैं क्योंकि टाइम कम है। तो अब हम पकौड़े फ्राई कर रहे हैं। तो मुझे जो है चिप्स की तरह कटे हुए आलू के पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब इसे फ्राई करते हैं। तो ये लास्ट पार्ट था हमारे इफ्तारी का। तो इसे करने के बाद हम सारा कुछ बना चुके हैं, बस इसे फ्राई करेंगे और उसके बाद दस्तरखान लगा देंगे। और बिरयानी जो है वो इफ्तारी के बाद बनाएंगे। हो सका तो उसकी वीडियो भी मैं आपसे शेयर करूँगी अगर वीडियो बनाई तो। सो ये है जी इफ्तारी का सामान जो कि मैंने बना लिया है और बल्कि इस दस्तरखान भी लगा दिया है। होप सो कि आपको वीडियो देख के अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। इस तरह से आपको भी थोड़ी टिप मिल जाती है कि इफ्तारी में क्या बनाना चाहिए और क्या नहीं। सो ये थी हमारी छोटी सी इफ्तारी जो हमने घर पे ही की थी और अपने जो रिलेटिव्स हैं मामा वगैरह उनकी इफ्तारी की करवाई थी। सो अब हमने इफ्तारी वगैरह कर ली है। तो आई थिंक साढ़े आठ या नौ का टाइम है। अब हम बना रहे हैं बिरयानी। तो ये बिरयानी का सामान मसाला जो है वो भुना जा रहा है, गोश्त जो है वो रेडी किया जा रहा है। तो यहाँ पे इसके बाद जो है बाकी मसाले डालेंगे और ये इतना प्यारा लुक आ रहा था इसका, बहुत ही मज़े का और बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी बिरयानी की। इसमें सारे मसाले जो है वो ऐड कर लिए हैं। बस अब इसे अच्छे से भूनना है, काफ़ी अच्छे से भुनाई करके और फिर छोड़ देना है। अब यहाँ पे हमने सारा भून लिया है। अब इसमें हम लेमन जो है उसका जूस डालेंगे। ये देखें कितना मज़े का बन गया है। इसमें अब हमने लेमन का जूस ऐड करना है और देन फिर इसके बाद चावल ऐड करेंगे। सो ये सिंपल सी बिरयानी की रेसिपी थी। अब हमने इसमें पुदीना और धनिया जो है वो ऐड कर दिया है और अब इसे रख देंगे इसी तरह थोड़ा सा हल्के आंच पे पकाने के लिए। तो जब ये पक जाएगा, अच्छे से भुन जाएगा तो ये देखें हम मिक्स कर लेंगे इसे और देन मिक्सिंग के बाद इसमें हम चावल ऐड कर देंगे। बिरयानी जो है वो मसाले के साथ ही बनती है, तो इसकी जो ग्रेवी है, मसाला है वो बहुत अच्छे से बन चुका है।
अब चावल जो हैं वो डाल दिए हैं, वो मैं आपको दिखाना भूल गई थी। तो चावल वगैरह सब कुछ डाल दिया, उसके ऊपर ग्रीन जो है वो चीज़ें भी डाल दी हैं। तो अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।